आईपेल 2021 के अस्तागित हो जाने के कारण टीम मेरेजमेंट की सर्दत बढ़ चुकी है उस देशों के किर्केट बोर्ड ने साफ तोर पर अपने खिलाडियों के आईपेल के दूसर संकर्ण भेजने के मना किया हुआ है एसे मेराजस्तान रॉयल्स के टीम के तेज गेंदबाज जोफरा आर्चर आगामी आईपेल के दूसर संकर्ण मेराजस्तान के टीम में सामिल नहीं हो सकते हैं आईपेल 2021 के बचे हुए 31 मुकावले उनाइटेट अरब इमरेट में खेले जाएंगे इंगलेंड किर्केट बोड वेस्ता के कारण अपने खिलाडियों के आईपेल में दोबारा भेजने से मना किया हुआ है ऐसे मेराजस्तान रॉयल्स के टीम जफरा आर्चर के विकल्प में तोर पर तीन खिलाडियों का अपने टीम में सामिल कर सकती है इन टीम गेंदबाजों का नाम कुछ इस परकार है दोस्तो पहले गेंदबाज का नाम है दच्रीडर किर्केट टीम के लाउनर किलाड़ी वेन पर्णल टीटेवेंडी किर्केट के एक संदार किलाड़ी है दूस्तों दूसरे नमर पर आते है पुर्व एस्ट्रेलिया अलाउंडर के लड़ी जेम्स फोगनर टीट्वेंडी किर्गेट के एक धामाकेदार के लड़ी है राजस्तान जोयल्स की तरफ से आईपेल खेल चुके है जेंस फोगनर अब तक कुल आईपेल मुकाबले केलती हुए 69 विकेट चटका है और साथी 527 रन बनाए है जेंस फोगनर अन्तीम ओवर के एक अच्छे गेंदबाज भी है दोस्तों तीसरे नोव उर्पयाते हैं हाली के में समाप्त हुए इंडिया और न्यूजिलेंड के बीच वर्टेश चेंपियन के फाइनल मुकाबले में धामाकेदार परदरसन करने वाले न्यूजिलेंड के तेज गेंदबाज टीम साथी परदरसन कुछ खास नहीं रहा पाए है लेकिन टीम साथी एक धामाकेदार गेंदबाज है तेम साथी आईपियल में अब तक कुल 40 मुकाबले खेलते हुए 28 विगेट छटका है दोस्तों आपको क्या लगता है इन तीन गेंदबाज में से किसको राजस्तान जोल पिक कर सकती है अपना राय कमेंट बॉक में जरूर दे अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगए ते वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइ वीडियो मिलती रहेगी तो चलिए दोस्तों वीडियो को इंड करते हैं